Welcome TechVideo Guru, मैं आपका टीचर विकास आपके अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आज हम आपको एक काफ़ी इंफॉर्मेशन टॉपिक कवर करेंगे। जो भी बच्चे A level का कोर्स करते हैं तो उनको दो PROJECT SUBMIT करने होते हैं। एक PROJECT होता है आपका जिसको बोलते हैं हम लोग Mini Project, ठीक है, जो कि सेम एज आपका O LEVEL के साथ जो आपका PROJECT SUBMIT होता है सेम उसकी तरह होता है। और एक होता है आपका मेजर PROJECT, ठीक है। तो आज हम आपको Mini Project कैसे सबमिट किया जाता है ऑनलाइन आपको लॉगिन करके दिखाएंगे, कैसे उसमें जो है आपको PROJECT का टाइटल फिल करना है, कैसे पेमेंट करनी होती है, कंप्लीट प्रोसेस होगा Mini Project को लेकर के। इसकी क्या क्या क्वालिफिकेशन होती है, तो क्वालिफिकेशन क्या आप कह सकते हैं, योग्यता क्या है, कब आप इसको सबमिट करा सकते हैं। तो देखिए, जब आप चार मॉड्यूल अपने पास कर लेते हैं तब आप इसको सबमिट करा सकते हैं, ठीक है। पहले ये आफ्टर दो मॉड्यूल के बाद सबमिट हो जाता है, लेकिन दो मॉड्यूल के बाद इसमें कुछ एरर देखने को मिलती है, वो एक्सेप्ट नहीं करता है। तो चार मॉड्यूल जब आप पास कर लेंगे, यानी कि ए वन से लेकर के ए फोर के जब आपके पेपर कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद ही ये आपका सबमिट होता है, ठीक है। तो अभी हम आपको सबमिट करके दिखाएंगे क्या प्रोसीजर है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से ज़रूर कर दीजिएगा। आप चाहे Direct Institute हो, चाहे Direct कैंडिडेट हो, चाहे Institute से आपने किया हो, आप जो है दोनों ही माध्यम से अपना जो है Mini Project Submit करा सकते हैं। जो Direct वाले हैं वो भी हमारे माध्यम से करा सकते हैं, जो Institute वाले हैं वो भी Direct के माध्यम से करा सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आप Institute से हैं तो आपको Institute से ही सबमिट कराना है, ठीक है। क्योंकि Institute से हो सकता है आपकी Mini Project की फ़ीस बहुत से बच्चे दो हज़ार रुपये पे करते हैं, कोई लोग पंद्रह सौ रुपये लेते हैं, तो इतनी फ़ीस नहीं लगती है। हम आपका सिर्फ और सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपये हमारे पास फ़ीस है Mini Project की, आपका सबमिट हो जाता है। बाकी अगर उसमें पेजेस ज़्यादा होते हैं या फिर कोडिंग ज़्यादा होती है, सॉफ्टवेयर बनता है, तो फिर उसकी फ़ीस जो है आगे बढ़ती है, जैसे कि छः सौ रुपये, सात सौ रुपये या हज़ार रुपये तक हम मिनिमम आपकी चार्ज करते हैं। डिपेंड करता है कितना बड़ा पेजेस का टॉपिक है, कितना टाइम उसमें लगेगा। तो जिनको भी अपना Mini Project Submit कराना है seven double zero seven six five nine four eight five पे मैसेज कर सकते हैं। ऑल इंडिया में A level के जितने ही बच्चे हैं Mini Project इनका सबमिट होना है, Institute से कर रहे हैं आप, कोई दिक्कत नहीं, आप मैसेज करिए WhatsApp पे, आपका पूरा हेल्प किया जाएगा। तो ये जो स्टूडेंट हैं ये भी हमारे Institute के हैं, अभी ये हमारे पास सबमिट करवाने के लिए आए हैं, तो मैं इनका आपको लाइव करके दिखाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले इनका जो है क्या देखा जाता है, सबसे पहले हम देखेंगे माई कोर्स में जाके व्यू डिटेल पे क्लिक करेंगे और उनका देखेंगे सारा कोर्स कंप्लीट है कि नहीं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो देखिए A one, A two, A three, A four और ए फाइव से लेके ए नाइन तक के लगभग सारे ही मॉड्यूल इनके कंप्लीट हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल भी कंप्लीट है। इनका ए सेवन का एग्जाम इन्होंने दिया है जुलाई में, जो कि रिजल्ट पेंडिंग है, ठीक है। और देखिए मेजर और Mini Project दोनों ही इनका पेंडिंग है अभी, ठीक है। तो अभी हम पहले इनका Mini Project Submit करना आपको बताएंगे। तो सबमिट करने के लिए आपको माई डैशबोर्ड पे जाना है और यहाँ पे click here to apply project detail पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे जाएंगे यहाँ पे Institute का नाम आ जाएगा और यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे आपको। देखिए, एक ऑप्शन मिलेगा मेजर PROJECT, जिसकी एक हज़ार रुपये फ़ीस होती है ऑनलाइन, ये आपको ही पे करनी होती है, इसमें हमारा चार्ज ऐड नहीं होता है। जो भी हम आपको फ़ीस बताएंगे आपके मेजर PROJECT की, वो करीबन तीन हज़ार के अंदर आपका PROJECT जो है तैयार होता है।
और Mini Project का जो मैंने आपको बता दिया फाइव हंड्रेड रुपये, ठीक है। तो आपको मिनी वाला सबमिट करना है तो हम इस पर टिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इसका टाइटल आपको देना पड़ेगा। तो हमने इनका टाइटल देके डिसाइड किया, A level का प्रोजेक्ट इनका बनना है मिनी का, तो हमने कैलकुलेटर यूजिंग पाइथन पे हमने बनाया। तो ये जो प्रोजेक्ट का टाइटल है यहाँ पे डाल देंगे कैलकुलेटर विद पाइथन, ठीक है। इनके क्योंकि इनके मॉड्यूल में इनका पाइथन का सब्जेक्ट है तो हम डाल देंगे कैलकुलेटर विद पाइथन या फिर कैलकुलेटर यूजिंग पाइथन आप बना लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको एक हज़ार वाले पे क्लिक नहीं करना है, ये तभी आपको पेमेंट करनी है जब आप एक मेजर प्रोजेक्ट आपका बन के तैयार हो जाएगा तभी आपको करनी है। हम मिनी अभी, अभी हम Mini Project Submit करने जा रहे हैं तो हम हंड्रेड वाले पे क्लिक करेंगे जब आपके चार मॉड्यूल आपके क्लियर हो जाएंगे तब, और इस पर टिक करिएगा और प्रोसीड पे क्लिक करिएगा। तो देखिए आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा और फॉर्म आपका आगे बढ़ जाएगा। अगर आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ता है इसका मतलब अभी आपके कोई मॉड्यूल आपके पेंडिंग है, ठीक है। जब ये फॉर्म आपका आगे बढ़ जाएगा नीचे आइएगा, ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा, पेमेंट पे, पे ऑनलाइन पे क्लिक करिएगा। अब जिस भी माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं, net banking, debit card, credit card, तो हम यहाँ पे डेबिट कार्ड का यूज़ करेंगे क्योंकि इसमें आपका बैंक का चार्जेस नहीं लगता है, ठीक है। नेट बैंकिंग में पाँच रुपये आपका एक्स्ट्रा देना पड़ता है, जो कि कन्वीनियंस फ़ीस है आपकी, जिसका कोई मतलब नहीं बनता है। मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे और ये देखिए यहाँ पे पेमेंट डन हो गई है और इनका ट्रांजैक्शन नंबर आ गया सक्सेसफुली, ठीक है। तो यही हमको यहाँ पे चाहिए होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको जो है पेमेंट इसमें करनी होती है, आपका जो है सबमिट होके आ जाएगा आपका प्रोजेक्ट। अब आपको कुछ नहीं करना है, इतना पेमेंट करने के बाद आपको फ़ाइल बनानी होती है, जैसे कि मैंने बताया ये फ़ाइल बनेगी, ये फ़ाइल आपकी नालेज दिल्ली सबमिट होगी और उसके बाद तीस दिन में आपके प्रोफाइल में अपडेट हो जाएगा। तो ये सारा प्रोसीजर हम लोग करके देते हैं। आपको सिर्फ हंड्रेड रुपये प्रोफाइल में पेमेंट करनी होती है। अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आप हमको आईडी पासवर्ड सेंड करेंगे। आईडी पासवर्ड, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड Institute से आप लेके सेंड करिएगा तो आपका पूरा प्रोजेक्ट यहाँ से बना के हंड्रेड रुपये पेमेंट हमने अभी आपके सामने लाइव करके दिखाई यहाँ पे करके, और उसके बाद फिर हम इसमें सबमिट करते हैं, ठीक है। तो इतना सा प्रोसीजर है सिंपल सा Mini Project का। मेजर प्रोजेक्ट क्या होता है वो आपका ऑफलाइन प्रोसीजर होता है, तो उसका भी प्रोसीजर हमारे पास होता है, उसके लिए भी आप बेफिक्र रहिए, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। Mini Project इसी प्रकार से सबमिट आपका किया जाता है। तो जिनको भी सबमिट कराना है WhatsApp मैसेज करिए, वीडियो को लाइक शेयर करिए, आपकी पूरी पूरी हेल्प की जाएगी। तो thank you for watching.